नमो से धानम, नमो आयरियानम, नमो वज्ञायानम, नमो लोए सवसाहुणम तीन भुवन में सार, वीत राग वे ज्ञानता, शिवस्वरूप शिवकार, नमहुत्रियोग समारिके नमह समय साराय, स्वानो भूत्याचा का सते, तिस्वभावाय भावाय, सर्वभावांतर अच्छ दे जैसा कि हम सबको विदित है, कि पूर्व के कई सप्ताओं में, हमारा छेडाला जैसे महा ग्रंथ का, जो की आधरन्य पंडित दौलत राम जिकरत है, उसके उपर स्वाध्या जारी है अब इसी शंखिला के क्रम में, अब हम उन एक ऐसे व्यक्तित्व का वंडन पढ़ने जा रहे हैं, एक ऐसे वाक्य का, एक ऐसे प्रकरण का वंडन पढ़ने जा रहे हैं, जो की स्वयम में अपने आप में अद्बुत है देखे पूरू में टोडर मल्दी के शैली हम सब को ग्यात है कि एक तो इस छैडाला गरंथ को जो लगू समयसार हम सब ने उपादी दी है जो उनके अध्यता है उनने उपादी दी है वो किसी ना किसी कारण से तो दी होगी क्योंकि एक कहा कुंद कुंद आचार और उनके समान उनके द्वारा करत जो समयसार जैसी महा करती है उसके समान किसी को बताना ये कोई आम बात तो नहीं हो सकती इसलिए लगू समय सार इसको क्यों कहा जाता है इसका एक और नमूना एक उधारण हमारे सामने आज फिर से प्रस्तुत होने जा रहा है जैसा कि हम पूरमे जान ही चुके हैं कि शावक धर्म फिर उसके पस्चात उसके भी पूरमे संसार की दुखों का वंडन उसका उपाए फिर शावक धर्म फिर बारा भावना है और अब छटी ढाल में जो कि छेडाला की अंतिम ढाल है उसके अंदर पूरुम में ही 28 मुलगुणों का जो कि मुनी राजो द्वारा पालन किये जाते हैं उनका वंडन कर चुके हैं लेकिन अब उसके पस्चात क्या क्योंकि वास्तम म मुनी धर्म का मूल जो है 28 मुलगुण नहीं है एक बहुएर फिरसे वास्तम में जो मुनी धर्म का मूल है वह 28 मुलगुण नहीं यह 28 मूलगुण तो उनका शुक्भाव रूप से प्रवरतन करना पड़ता है करना पड़ता है शब्द का प्रयोकर है वह अपनी इच्छा यहां से लेने जा रहे हैं सौरूपा चरंचारत्र नाम से ऐसा लगता है की कोई महान कोई महान विश्य को हम यहां से प्रतिबादिव करने जा हैं क्योंकि 28 मुलकुण के पश्चाद सबसे पहले तो दौलत राम जी ने व्यवहार की स्थापना कर दी कि मुनिराज जो है वो इन 28 मुलकुणों का निरतिचार पालन करते हैं परंतु उसके पश्चाद अभी यहां पर सुरूपा च्रान चारित्र का व्याख्यान प्रारम में करते हैं तो देखिए हम ज्यादा समय इसके उपर ना गवाते हुए और आप सब प्रक्रिया से हम लोग गुजरेंगे उस प्रक्रिया का यहां पर दौलत राम जी वंडन कर रहे हैं इसलिए हमारा तो एक करतव बनता है कि हम इस स्वरूपा चरण चारित्र का बहुत ही अच्छे सा भ्यास करें स्वाध्या करें और जीवन में धारण करें देखिए आप स भें दिया वर्णा दिया रुरागा दितने निज भाव को न्यारा किया निज माही निज के हेतो निज करियाब को आपे गयो गुण गुणी ग्याता ग्यान गेया मंझार कछु भेदना रहे हो कुछ कुछ अर्थ तो यहां पर समझ में आ गया होगा परन्तु जब हम इसका विस्तर से वंडन देखेंगे तो फिर आपको उतना ही आनंद आएगा जितना उन मुनिराजों को आ रहा है जितना दौलत राम जी को इसकी व्याक्या या फिर यह लिखते हुआ आया था और ज वास्तम में स्वरूपा चरण चारित्र स्वयम में भेद तो है ही परन्तु जब हम चारित्र की व्याक्या देखते हैं तो सबसे पहले जो हमारे दिमाग में हमारे मस्तिश्क में जो परिवाशा आती है जो कि आचारिक कुंद कुंद द्वारा प्रदत्त है और उनको भी सर रूपे चरणम चारित्रम कि स्वरूप में चरण करना विचरण करना रमन करना वही चारित्र है तो यहां पर स्वरूपा चरण चारित्र यह दोनों समान रूप से नहीं दिखते हैं क्यों यह सब समान रूप से नहीं लगते हैं आपको कि स्वरूपे चरणम चारित्रम एक कि रफ तो चारुत्र की परिवाष देते हुए सीर्ण मीं चरन करना वहfigis यहां पर एक भेद के रूप में खड़ा اखर दिया कि सबस्किणार जिन्न परम पैनी सुबधी छैनी डारी अंतर भे दिया कि जिस प्रकार उधारण से सिध्धांत के और लह जा रहे हैं यहां पर धौलत राम जी कि जिन परम पैनी परम पैनी परम अर्थात उतक्रश्ट रूप से और पैनी अर्थात तीक्ष्ण तीकोनी जिसा हम इंगलिश में शार करता है दो यंत्र तो उसके पास अवश्चे से होते ही हैं कि सबसे पहले तो एक छैनी और एक हतोड़ा क्यों क्योंकि जब उसको मूर्ती बनानी है तो फिर उस मूर्ती को वह आकार कैसे देगा कुछ साधन तो चाहिए तो छैनी जो है वह साधन मनती है और छैनी के उपर दवाव बनाने के लिए एकाधन चाहिए तो व 현재 उसके लिए हतोड़ा लगता है तो देखे जिस प्रकार मूर्ती कार होता है वो उस पाशान के उपर जब अपनी छैनी का प्रेख करता है तो फिर उससे कुछ भी आकार बना सकता है भग्वान का बना सकता है किसी अन्हे य परणतू उसी प्रकार यहां पर भी हिय गड़ित करते हैं कि जो मूड़तीकार होता है वह तो उस पर जो चैनी है उसको वहां पर रखता है और उसके बाद उस से भीदन करता है पाषान का कि उसी प्रकार यहांपर जो मुं픈 राज हैं वो क्या कर रहे हैं कि वो सुबूदी चैनी सुबूदी अर्थात सम्मेक ज्ञान रूपी चैनी से कहां तो पहले कहकर आ गए कि सम्मेक ज्ञान के बिना अंतिमिक्रे वकल्यों की हत पायो अनंत विर्यामद पर सम्मेक ज्ञान नलाद हो वहां का मूल कारण क्या था कि सम्मेक ज्यान की प्राप्ति नहीं हुई तो अब सम्मेक ज्यान की प्राप्ति हो गई है तो फिर हमारा क्या लाब हुआ अर्थात मुनिराजों का क्या लाब हुआ तो फिर उसको यहाँ पर बताते हैं कि सुबूदी चहनी डारी अंतर भे दिया कि अंतरंग में वो जो समय ज्यान रूपी छहनी थी उसको डारा, मर्थाट डाला और उससे क्या करा कि भेदिया, किसमें भेद करा तो आत्मा का जो ज्यान आनंद रूपी स्वभाव है उसमें और जितने भी यहाँ पर रागादी भाव हैं और किसका भेदन करा वो भी अगल पंक्ति पढ़ने के बाद जितना आनंद समय सार के अध्यताओं को आएगा उतना आनंद शायत तक हमको आ सकता है कि अगली पंक्ति में क्या क्या कि वर्णादी अरूरागादी अर्थात यहां पर जब हम समय सार का अध्यन करेंगे तो वहां पर स्वयम 50 से 55 गाथाओं का जोड़ा है अर्थात यह चैग आता है यह एक साथ आती है जिसके अंदर 29 बोल गिनाये गए हैं आचारे कुंद कुंद द्वारा और उसके अंदर ही वह आत्मा को पूरे 29 चीज़े गिनाई हैं उन सबसे भिन्ने बताते हैं उसमें क्या कर दिया वर्णादी अर्थात इस परश रस गंद वण्ड और किस-किस से अलग है कि संगहनन संस्थान सबसे अलग बताए और तो और गुन ससान से भी अलग बताया ये देखिया आप गुन सान जो कि प्रतक से महाविश्य है एक अलग से अंद्बुत विश्य है उस isn'therida बता दिया तो यह कैसी बात हुई सा यहां पर इस पश्च्टी करन करते हैं कि जिन परम पैनि सुबुर्दी छैनि डारी अंतर भे दिया वरनादी अरू रागादी से यहां पर क्या आर्थ लेना है तो रागादी अर्थात जितने भी भावकर्म, द्रव्यकर्म और नौ कर्म हैं उन सबसे भी भिन ने बता दिया जैसे कि हम कर्मों का चक्र बढ़ते ही हैं क्यों कि द्रव्य कर्म से भाव कर्म भाव कर्म से द्रव्य कर्म तो जब इनसे भी भिन ने बता दिया तो फिर संसार का यह जो चक्र व्यू है यह बचेगा क्या अर्थात इससे यह भ करने वाले हैं अलग नहीं नियारा जैसे हम प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छे अर्थ में प्रयोग करते हैं उसी प्रकार यह आत्मा का सभाव है यह इतना अच्छा है किसके लिए नियारा शब्द कि सबसे पहले निजम आहीं तो यह किसके लिए किसके लिए कर रहे हैं तो निजमे अर्थात निजमे इस पूरी पंक्ति का एक साथ अर्थ देखें तो निजमे फिर निज के हेतु तो किसके लिए निज के हेतु अपने लिए कर रहे हैं कि दूसरे के लिए हम यह 28 मुल्गु का पालन नहीं कर रहे हैं यह जो हम सुबुदी छैनी से आत्म सभाव और बाकी सब कर्म हैं उनको किसी दूसरे के लिए हम भिन्न नहीं कर रहे हैं वास्तम में हम हमारे हित के लिए यह जो आत्मा का सभाव और बाकी जितने भी अन्न हैं उनको कुआ हम बिन्न कर रहे हैं थमेर की निज कर आपको आप जाधा तर हम जिनवानियों के अंदर प्रयोग देखें प्रोपदैंगे तो जैसे लोकिक में रहे हैं कि आप सब इम्मेरे प्रवचन सुन रहे हैं तो आप तो किसके पर के लिए पर के लिए प्रयोक करा गया परंदु जिन्वानी में ज्यादा तर आपका अर्थात आत्मा के लिए ही प्रयोक करा गया क्यों क्यों कि वास्ताम में आप भी आप भी जो है आत्मा ही है फिर उसके बाद अगर देखें तो आपको वेफिसके बाद आत्मा के द्वारा ही करा है और आखरी में कह दिया कि आत्मा को पर का हस्तक शेप भी नहीं है, वास्तम में जरुवत है, तो सिर्फ और सिर्फ आपकी, फिर उसके बाद आखरी में कहते हैं, तो जब हमने यह सब कर लिया, तो फिर क्या हुआ, अब इसके बाद लगातार, दो छंदों के अंदर, दौलत राम जी ये बताते हैं, कि सौरूप गुणी, फिर उसके बाद बताते हैं, ग्यान, ग्याता, गे, ये सब जितने भी हम वरतमान जगत में, अभी हम प्रयोक करते हैं, कि आत्मा इतना गुणवान है, और उस गुण के अंदर, वो गुण किसके आधार बटे के हुए, तो मेरे आत्मा के अर्थात में क्या हुआ गुणी, ये जो भेद हमने करा, इसका भी वहाँ पर नश्ट हो जाता है ये भेद भी, फिर उसके बाद क्या बोला, ग्यान, ग्याता, गे, कि मैं जानने वाला हूँ, किसको जानता हूँ, तो ये मेरे सामने, जो अनमूल बैठा है, मैं उसको जानता हूँ, फिर उसके बा कि अभी तो यह सुरुवात बताई है कि किन-किन का भेट खतम होता है अब जब आगले वाले चंद पर देखते हैं तो एक बार अगले वाले चंद का पाट करते हैं कि जहां ध्यान ध्याता देय को नवे कल्ब वच भेदना जाहां चिद भाव कर्म चे देश करता चेतना किरि आता हां तीनों अभिन अखिन शुद उपयोंग की ने शल दशा प्रगटी जहां द्रिग ज्यान व्रत ये तीन धाए कई लसा और किसका और किसका अंदर अभेदात्मक आदे अभेदात्मक जो रूप है वो प्रकट हुआ तो जहां ध्यान ध्याता ध्ये ये तीनों मुनिरा सबसी मुक्य होते हैं क्यों वास्ताम में जो शुक्ल ध्यान रूपी अगनी है वो तो से ब्रकट होती है धियान से ध्यान अर्था क्या कि इंग्रहां मेर्मता 250 नहीं रहता कि हम कैसे मालने तो और्लत राम झीश्वय में लिखते हैं कि जहां ध्यान ध्याता धे और उसके न विकल्प नहीं रहता की द्यान हroyable नहीं रहता और उसके बाद वच्च भेदना तहां अर्थाद अपतेश देने का भी उनको विकल्प नहीं आता है फिर उसके बाद क्या कहा कि चिदवावppers चिदेश करता चेतना कर्या कि वास्तम यह हम देखें तो ये कर्म करता और क्रिया ही हुई क्यों? क्योंकि मैं करता हुआ जानने वाला अत्वा ध्यान करने वाला और ये जो ध्यान है या फिर ये ग्यान है ये क्या हुई क्रिया हुई और उसके बाद मैं जिसका ध्यान कर रहा हूँ या फिर मैं जिसको और चेतना, यही है, कर्ता कर्म क्रिया, अर्थाद कर्म कर्ता और क्रिया, यही बाकी रह गया, कि चेतन भाव अर्थाद, यही वास्तविक्ता में कर्म है, कर्म अर्थाद जिसको हमने जाना, फिर उसके बाद चिदेश, चिदेश अर्थाद आत्मा है, वही उस जानने का करत और उसके बाद चतना जिए जो से ग्यान और दर्शन precisamente तो में रहे पर क्रिया कि रूइंडे बशुण कि निशद टेना नर्घ गृता और ग्राव यह 10 पर है तो आत्मा के अधार पर कि इसलिए यहाँ पर पहले इस पश्ट कर दिया कि तीनों अभिन अखिन और किसकी निर्मल दशा है शुद्धोपयोग की निर्मल दशा क्यों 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 क्योंकि यहाँ पर वर्णानी स्वरूपाचलान चारित्र का चल रहा है और जब आप छड़ाला के अंदर देखेंग तो स्वरूपाचलान चारित्र हेडिंग डाली और उसके पास ब्रैकेट में लिखा कि शुद्धोपयोग अर्थाद स्वरूपाचलान चारित्र ही शुद्धोपयोग है इसलिए यहाँ पर पहले इस पश्ट करता है दौलत राम जी कि जो करता आकर में क्रिया ये जो है वास्तव में तो शुद्धोपयोग की ही निश्चल जाता है निश्चल दशा है फिर उसके बाद अंतिम पंक्ती में क्या कहता है कि प्रगटी जहां है तिरक ग्यान इवरत ये तीन धा एक ही लसा अर्थाद जहां पर हमारा वास्तविक दर्शन ग्यान और चारित्र यह आत्माही है तो विर्ण में बेद किस आधार पर करें इसलिए वास्ता में तो आत्माही करता है आत्माही करम है और आत्मे को जानना ही क knowledge करते हैं अगले दस्वे छंद में कि परमान नयनिक शेप को गागे ही बढ़ते हैं परमान नयनिक शेप को नहों द्योत अनुभव में दिखे द्रग ज्यान सुक बल मैं सधा नहीं आनबान जु में मोविक है मैं साध्य साधक मैं अबाधक कर्म अरुत सुफलनिते अब क्या बात कर रहे हैं कि वास्तम में लक्षन बता रहे हैं कि क्या है तो अभी जो हम अभेदात्मक जान रहे थे उसी ये किरम में और क्या बताते हैं कि प्रमान नय निक्षेप इन तीनों इन तीनों में भी हमको भिन्नेता बासित नहीं होती अर्थाद शुद्धो प्यो कैसे तो देखे प्रमाण उन्हें क्या है जैसे कि तत्वार सूत्रों में स्वयम आचारे जो उमा स्वामी है वह कहते हैं कि प्रमाण नहीं है रदिगमह कि जिन पूर्व में हम तत्वों की बात करते आ हैं उनको बाइने का जो अधीगम है वो क्या है प्रमान होनला है तो अधीगम के अंदर भी भेद नहीं रहता कि नहीं रहता वास्ता में वह आत्मा को ही जानते हैं आत्मा के द्वारा ही जानते आत्मा के लिए ही जानते हैं और उनका सब अगर сод bytes डर्शन ज्यान चरित्रक हैं तो वो आत्म मैं हो चुका है इसलिए यहां पर एक परसेंट भी उनको भेद नहीं दिखता फिर उसके बाद का प्रमाण नए निक्षेप कोना उद्ध्योद अनुभव में दिखे उद्ध्योद अर्थात प्रकट रूप से भी नहीं दिखता तो विर्क्या है प्रकट होते हैं उसका ही उनको वहाँ पर निरंतर ज्यान चलता रहता है कि मेरा सभाव कैसा है कि अनंत दर्शन में हैं अनंत ज्यान में हैं अनंत वीर में हैं अनंत सुख में हैं तो यहीं उनको वहाँ पर लगातान ज्यान चलता रहता है इसलिए और जैसे कि हम में पूर है जैनी से ही अरे ग्रहन करो वहांपर तो खेर आत्मा और बंद इन दोनों के बीच में भेध करा करना था तो वहांपर भेध विज्ञान की प्रक्रिया बताते हुएं वहांपर भी प्रग्याचेहनी का इस्तुमाल कर से जी शब्द है उसका प्रयोग कर पिर उसके बात क्या कहते हैं कि मैं साध्य मैं साधक ये भी वहाँ पर भेद नहीं रहता है कहां पर कि जो मुनिराज शुद्धो प्योग की दशा में बेटे हैं ये भी भेद वहाँ पर नहीं रहता वास्तम में क्या है मैं आबादक कि भाईया मैं किसी के किसी के भी द्वारा बाद दे नहीं हूँ यही वहाँ अव्याबाद जिसे हम कहते हैं तो अव्याबाद वहाँ पर उनके अनुभूती में प्रकट होता है कि वास्तम में मेरे को एक कर्म रागदोय शादी वर्णादी ये कुछ भी मेरे को मेरे आत्म सभाव के पास जाने के अंदर बाधा नहीं पहुचा सकते यह उनके अनुभूती में चल रहा है फिर उसके बाद कर्म अरुतसु फ़ला निते कि जो द्रव्य कर्म भाव कर्म नौकर्म यह सब जो हमने पूरू में गिना है कि इनके फल से भी मैं भिन हूँ फिर उसके बाद अंत में कहते हैं कि च पुलत राम जी ही लिख सकते हैं कि चेद पेंड चंड अखंड सोगुण करंड चुद्ध पुनी कला निते कि चेद अर्थात चैतन्य का पेंड हूं और क्या हूं कि चंड अर्थात निर्मल और एश्वर्यवान हूं अखंड कि मेरे मेरे मुझे कोई भी खंडित नहीं कर स अर्था कि जो सम्मैक दर्शन ज्यान और चारेत्र य électtw तीन रत्न है इन्को समालने के लिए जो करंड अर्थात पेका रहा है वह से यहाँ पर सोगुण करंड की मेर Spl उनंत शक्तियां में जो पूर्ष है उनको वा स्धमय समालनेवाला कौन है उनका अधार कौन है तो यह आत्मा चुत पुनिकला नीते और जितने भी अशुद्धता हैं अर्थाध जो राग-भाव हैं ध्रव्य कर्म हैं नो कर्म है वा स्तमय मेरे थे ही नहीं और फिर इसको ही आगे फल सुरूप में सपश्ट करते हैं तो देखिए जैसे कि आप जानते हैं कि बढ़ियां बुद्धी किसे कहते हैं कि जो पहले अपने हित के बारे में सोचे कि अगर मैं ये व्यापार करूंगा तो इससे मेरे को कितना मुनाफ़ा होग कि जैसा हो तो प्रगटें अपनी निधी मिटें पर की प्रवरति सब कि वास्ता में सवरूप चान चारित्र का फल क्या होता है कि जिसके होने पर अर्था जिसके प्रगट होने पर जो पर की जितने भी अपनी प्रवरति है करत्रत्व बुद्धी ममत बुद्धी एकत बु और जब हम इसके बाद वंडन देखेंगे तो सवरूपा चरण चारित्र और अर्यंत दशा इनके बीच में कोई विश्य आया ही नहीं अर्थाद जब हम सवरूपा चरण चारित्र अर्था शुद्धु प्योग की जब हमारी निरंतरदा बनी रहती है तो अर्यंत दशा से न यहां पर दो पंगतिया देते हैं कि यहां चिंत निजमें थिर भए तिन अखत जो आनंद लयो सो इंद्र नाग नरेंद्र वा एहमें रखे नाहीं कहो कि वास्तम में सुरूप बच्रण चारित्र में और शुद्धुप्योग की निरंतरता में जो उनको आनंद सुपयां सब्सक्राइब उनको आनंद की अनुभूति हुई यह वह सकते हैं क्या नहीं समय साल बता सकता घ्र्र नहीं और नहीं जाती है और वर्तमान में जिनको हम बड़ी वद्वी मानते हैं वो लोग भी सानंद का वर्णन करने में समरते हैं क्या तो नहीं है किस-किस को गिनाया कि जो मनुश्य गती के हैं अधू लोग के हैं और जो उर्दो लोग के हैं इनके जो जो भी प्रमोख हैं उनके द्वारा भी एकद्हिणिया नहीं है तो वास्तव में तो इनका फल यही है, इनका सार यही है कि हम भी मुनी राज बनने के मारग पड़ चलें सम्मेक दर्शन ज्यान चारित्रानी मोक्ष मारग है इसका वास्तव में हम अर्ट समझें और जो सुरूपाचरान चारित्र है जो शुद्धोपयोग है हम भी उसको धारन करने का भाव प्रकट करें और शीगर ही शीगर हम भी उस शुभोपयोग से शुद्धोपयोग की और बढ़ें या फिर अशुभोपयोग से शुभोपयोग की और और शुभ से शुद्धोपय कि यां वो प्रकट हो गी आज जो मुलगुन हैं वो प्रकट होंगे तब हम को जिस आनण्द का अनुभव हो दो सान度 कहीं नहीं है पूरतीन लोक में कहीं नहीं साहरी सी में है कि हम भी उस मोक्ष मारिक पर चलें और उस मोक्ष रूपी परियाय को प्रकट ना करें क्यों? क्योंकि हमको मोक्ष परियाय को प्रकट नहीं करना है वास्ता में हमें तो अपनी आत्मा की अनुभूती करनी है और उस मोक्ष जो बड़े पंडिजी है उनका एक बहुत प्रसिद्ध वाक है जिसका भाव तो कुछ इस प्रकारी है कि उस मोक्ष को अगर मेरी जरुरत हो तो हो परंतु मेरे को मोक्षी जरुरत नहीं है मैं तो अपने आत्मा के आनंद में ही रत रहने वाला हूं इसलिए मूल तो आत्म ग्यान है आत्मे ग्यान ही ग्यान है सेश सभीय ग्यान और विश्व सांदी का मूल है वी तराग विग्यान इसी मंगल भावना से मैं आज की चर्चा को यहीं में राम जाता हूं